अस्सलाम वालेकुम, आज बहुत सारी बातें करनी है तो वीडियो लंबा होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बारबारोस के जितने एपिसोड रिलीज़ हुए हैं उन सब की, और फोकस ज़्यादातर उन एपिसोड्स पर रहेगा जिनके रिव्यू अभी तक नहीं हुए हैं। इस वीडियो में बैटल सीन्स पर बात होगी, numbers, trap, characters, logicless things, direction, VFX, story, secrets, rating, कुछ पॉजिटिव बातें भी होंगी और इस सीरीज़ का फ्यूचर क्या होने वाला है उस पर भी बात करेंगे। तो मतलब वीडियो में सब कुछ है, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो पर हम लोग लाइक एम रखेंगे 10 लाइक्स का, देखते हैं क्या 10 लाइक्स हो पाएंगे इस वीडियो पर या नहीं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस सीरीज़ में प्रॉपर दो बैटल्स हुए हैं अभी तक। पहला हुआ था फर्स्ट बोलम में और जो दूसरा बैटल हुआ है वो है एट्थ बोलम के लास्ट में। पहली बैटल पर तो हम बात कर चुके हैं, अब दूसरी बैटल की बात करने जा रहे हैं हम। ये बैटल बहुत ज़बरदस्त थी और बुराक रईस की एंट्री भी लाजवाब थी। इस बैटल में सब कुछ था और जितनी उम्मीद थी उससे अच्छी ये बैटल निकली, लेकिन एक कमी थी बैटल में। मैं इस बैटल को 10 में 9 स्टार देता हूँ और वो एक नंबर कटे हैं नंबर्स की वजह से। अब कुछ लोग पूछेंगे भाई नंबर्स क्या होता है, तो आप गौर कीजिए बैटल में, बैटल में पाइत्रो की तरफ से जो आदमी लग रहे थे वो काफ़ी कम थे। अगर वहाँ पर कुछ और सोल्जर्स ऐड कर देते तो और ख़तरनाक ही बैटल लगती। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो नए अमीर हैं, अमीर काराबे, उनके साथ जो आदमी चलते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 10 आदमी रहते हैं। अगर उनके साथ कुछ और आदमी ऐड कर दें जैसे 20 से 30, तो उस अमीर की थोड़ी बहुत वैल्यू भी बढ़ जाएगी और ये सीरीज़ और ख़तरनाक भी लगने लगेगी, जिससे थोड़ा सीरीज़ सीरियस हो जाएगी। वरना अमीर काराबे के सामने कोई भी उनको मार सकता है, क्योंकि 10-5 लोग को मारना बहुत आसान होता है। किलिच बे अपने बेचारे मर गए, लेकिन उनके साथ भी आदमी नहीं घूमते थे, बहुत आसान था उनको मारना भी। और यहाँ पर मैं चाहता हूँ शाहबाज और शाहीन के साथ भी करीबन 10-15 लोग रहें, क्योंकि वो किलिच बे के बेटे हैं। एंड पाइत्रो के साथ जो उनकी फ़ौज है उन सब के पास भी काफ़ी सारे लोग होने चाहिए। एंड काराबे के पास आदमी बढ़ाओ, और ये जो महल है काराबे का उसमें भी काफ़ी सारे सोल्जर्स हम लोग को चाहिए। अभी उरूज के पास सोल्जर्स की कमी है क्योंकि वो अभी ज़्यादा फेमस नहीं है, लेकिन जब उरूज काफ़ी फेमस हो जाते हैं तो मैं चाहता हूँ कि उनके पास भी ज़्यादा फोर्सेस रहें। अब आगे बात करते हैं ट्रैप्स पर। इतने ट्रैप्स हैं इस सीरीज़ में कि मैं क्या बताऊँ। एक एपिसोड में लगभग 5 से 6 ट्रैप्स आपको मिल जाएंगे और हर एक ट्रैप में एक नए कैरेक्टर की एंट्री हो जाती है। सो उम्मीद है बारबरोस टीम से कि ये ट्रैप्स कम हो जाएंगे और इतने सारे कैरेक्टर्स इस सीरीज़ में आ चुके हैं कि मैं क्या बताऊं।
कैरेक्टर्स आते जा रहे हैं और अब स्क्रीन टाइम किसको कितना मिलना चाहिए उसमें गड़बड़ हो रही है। कुछ कैरेक्टर्स ने अलविदा भी कहा है और सिल्वियो के मरने पे बहुत बुरा लगा मुझे। वैसे उसको जिस तरीके से भगाया गया वो बहुत ख़तरनाक था। ज़ैनब और दस्पिना की जो मेरी प्रिडिक्शन थी वो बिल्कुल सही निकली। अब कुछ लोग कहेंगे यार तूने तो गलत बताया था, तो मैं उनको बता दूं मैंने दो प्रिडिक्शंस की थी, पहला वाला और उसके बाद दूसरा वाला। पहले वाले में कहा था कि ज़ैनब कहीं चली जाएंगी और दस्पिना को मार दिया जाएगा, और दूसरे में कहा था कि ज़ैनब को कुछ इन्फॉर्मेशन जवानी ला कर देगा और उसके बाद ज़ैनब वो इन्फॉर्मेशन हिजर को बताएंगे, हिजर और रूज हमला कर देंगे कालिमनोस पर। उसके बाद पाइत्रो बदला लेकर ज़ैनब को मार डालेगा और दस्पिना भी उसमें मारी जाएंगी। लेकिन इन्फॉर्मेशन देने से पहले ही जवानी मारा गया, वो सीन काट दी गई सीरीज़ से, जिसकी वजह से मेरी प्रिडिक्शन दूसरी वाली गलत हुई, लेकिन तब भी पहली वाली सही निकली प्रिडिक्शन। तो उसके लिए लाइक कर देना ये वीडियो। अब आगे बढ़ते हैं। कुछ सीन्स में लॉजिक थोड़ा कम है, उस पर हम लोग बात करने जा रहे हैं। ये थोड़ा सीरियस होने वाला है तो इस पर बुरा मत मानना भाई, ये टीम की गलती है और इसको सुधारना पड़ेगा। इस सीन में आप साफ-साफ देख सकते हैं एक अमीर के सामने, ये ममलुक सल्तनत के रिस्पेक्टिव अमीर है अमीर काराबे, इनके सामने एक बंदा आता है।
नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
मतलब यार सैलरी नहीं मिलती क्या तुम लोग को, चेक नहीं कर पाए थे? ये तो ख़त्म है यार। अगर ऐसे सोल्जर्स सुल्तान के महल में भी खड़े करा दिए ना तो सुल्तान तो बहुत जल्दी मरने वाले हैं। तो भाई इसलिए थोड़ा बहुत इसको सुधारो। मैं चाहता हूँ भाई ऐसे सीन फिर ना देखने को मिले, लेकिन हो सकता है क्योंकि हिजर ने धमकी दी है कि पिछली बार जो बॉम्ब नहीं फटा था उसको मैं फोड़ दूंगा। तो यार हिजर की बात आ ही गई है तो बात कर लेते हैं एक और फालतू सीन की। सामने पाइत्रो है अपना, आप चाहो तो इसकी गर्दन काट दो, लेकिन किया क्या आपने?
Just kill him. He's here. Just just kill him.
ये थे अपने the great हरिद्दीन बारबरोसा। लेकिन अब बात कर लेते हैं दोआन साहब की। हम दोनों दोआन की बात करेंगे, दोआन उम्मीद कराचा और जो बेरात ओज़दोआन है उनकी भी बात होगी। तो यार तुम दोनों यार कुछ सीख लो, इस बंदे से सीख लो, मेहमद बोजदाग से सीख लो। इतना बड़ा डायरेक्टर है, इतना बड़ा क्रिएटर है कि मैं क्या बताऊं इसके बारे में।
उसको तो आप सुनो ही मत, अपना टाइम जाया मत करो। इतना गंद निकलता है उस आदमी के मुंह से।
वैसे एक मजाक था। और डायरेक्शन की बात करें तो दोआन उम्मीद कराचा ने जो फाइट सीन बनाई थी उनमें कुछ गड़बड़ियाँ थी, उसको बिरात ने सही किया है, उसके लिए thank you sir. और डायरेक्शन थोड़ी बहुत सीरीज़ की बढ़ रही है, अच्छी हो रही है। स्टोरी पे भी बात करेंगे, स्टोरी अच्छी है सीरीज़ की और मेरे हिसाब से आगे भी अच्छी होने वाली है। एंड पाइत्रो और उरूज की लड़ाई होगी शिप्स पर, उस पर भी बहुत मज़ा आएगा अगले वॉल्यूम में।
वीएफएक्स की बात करते हैं। वीएफएक्स बहुत ही ज़बरदस्त है इस सीरीज़ का, मैं क्या बताऊं, मतलब इतना कुछ है कहने को कि यार मैं क्या बताऊं। चलो शुरू करते हैं वीएफएक्स की बातें। आज से कुछ महीने पहले हमें पता चला टीआरटी की तरफ से कि उनकी हाईएस्ट बजट वाली सीरीज़ रिलीज़ होने वाली है। वो आएगी सितंबर 2021 में। इनमें टर्की के सबसे बड़े बड़े एक्टर्स हैं। ये सीरीज़ the great Hayreddin Barbarossa पर बेस्ड होगी। और आज हम इस सीरीज़ के 12 एपिसोड देख चुके हैं और हर बार वीएफएक्स और सीजीआई देखकर यही लगता है
ये तो टट्टी है।
ये हाईएस्ट बजट सीरीज़ है भाई, इसमें क्या वीएफएक्स आपने बनाया, क्या सीजीआई है इसमें, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है। या तो टर्की वाले बना नहीं पाते सीजीआई या फिर पैसा नहीं लगाते। इस सीरीज़ पर भी पैसा कितना लगा होगा मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि 2003 में मूवी रिलीज़ हुई थी पायरेट्स ऑफ द कैरिबियन, उसकी वीएफएक्स आप इस सीरीज़ के वीएफएक्स से कंपेयर करेंगे तब भी मैच एक परसेंट भी मैच नहीं होगा, इतना ख़राब है बारबरोस का वीएफएक्स। और कुरुलुस उस्मान के फ़ैन ज़्यादा ये मत खुश हो कि बारबरोस का वीएफएक्स बहुत ख़राब है। मैं बता दूं कुरुलुस उस्मान, एल्प अरसलान, दिरलिश एर्तुल्स, हर एक सीरीज़ के वीएफएक्स बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। अब भाई इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो मुझे नहीं पता, अब डायरेक्ट टर्की जाके कोई पूछो और या तो उनको नहीं आता तो आप लोग सिखा कर आओ। अब बात करते हैं सीक्रेट्स पे। सीक्रेट्स ने तो भाई गर्दन दबा दी है हम लोगों की, इतने सारे सीक्रेट्स हैं एंड ये कभी खुलेंगे नहीं मेरे हिसाब से। चलो एक बात अच्छी हुई, जिस बंदे को मैं सुल्तान यवुज सलीम समझता था वो बंदा दरवेश हुसैन निकला, लेकिन तब भी अच्छा है। एंड मुझे पता था कोई ना कोई कनेक्शन होगा, सुल्तान यवुज वाली बात तो मैं मैंने मजाक की थी। एंड कुछ और सीक्रेट्स हैं जो देखते हैं कब तक रिवील होते हैं, वो बुक वाला सीक्रेट एंड ये इनकी भाई बहन वाला सीक्रेट, तो उस पर बाद में बात करेंगे कभी ना कभी। रेटिंग पर आ जाते हैं। रेटिंग बारबरोस की 7.2 पहुंच चुकी है, ये एक बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन भाई मुझे एक चीज़ नहीं समझ में आ रही है, आप लोग को अगर पता है तो बता देना। दास्तान एक सीरीज़ रिलीज़ हो रही है महमद बोजदाग की, और इस सीरीज़ की जो रेटिंग है वो लगभग 10 है। तो मतलब यार अभी नई सीरीज़ है, इसके भी 5 वॉल्यूम रिलीज़ हुए हैं और इतनी अच्छी रेटिंग इस सीरीज़ ने कैसे पा ली, और अभी तक बारबरोस 7 पर ही अटका है, ये ज़रूर बता देना मुझे। अब आते हैं कुछ पॉजिटिव बातें। पाइत्रो की एक्टिंग, उरूज की एक्टिंग और फिर हिजर की एक्टिंग और जो बाकी कैरेक्टर्स हैं इन सब की एक्टिंग बहुत ज़बरदस्त है। एंड मेरे हिसाब से स्टोरी भी अच्छी जा रही है, तो ये सब कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं। और मैं आपसे कहना चाहता हूँ ये सीरीज़ ज़रूर देखिए, बहुत अच्छी सीरीज़ है। कुछ गड़बड़ियाँ हैं जैसे वीएफएक्स हुआ एंड जो कुछ और थोड़ी बहुत है जो ट्रैप ज़्यादा हैं वो सब, लेकिन तब भी वो चलता है, हर एक टर्किश सीरीज़ में वो सब ज़रूर रहता है।
फ्यूचर सीरीज़ का बहुत अच्छा है एंड अगला बोलम भी बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। ये सीरीज़ मेरे हिसाब से इस सीज़न के ख़त्म होने तक दस तक ज़रूर पहुंच जाएगी इसकी rating. And majority of the people जुम्मेरात के दिन, थर्सडे के दिन बारबरोस ही देखेंगे टर्की में भी। तो एपिसोड तो आ रहा है, तो इसलिए तैयार हो जाइए, मज़ा आएगा। एंड ये फाइट बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। फिर से शिप्स पर वापस आ गए हैं, तो अब देखना है कि बेरात ने कैसा वीएफएक्स बनाया है। आदिल अदीब जो इजिप्ट से आए थे उनसे उम्मीदें काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन वो उतना अच्छा नहीं कर पाए। अब देखना है बेरात कैसा करते हैं, उम्मीद ज़्यादा है, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे वीडियोस के लिए। इस वीडियो में मैंने काफ़ी Negatives इस सीरीज़ के बताए, लेकिन भाई इतना इंतज़ार किया इस सीरीज़ का, इतना तो मैं कह ही सकता हूँ इस सीरीज़ के बारे में, हक है, क्योंकि बहुत इंतज़ार मैंने इस सीरीज़ का किया है। एंड जब आती है कोई एक फेवरेट हीरो की सीरीज़ और वो अच्छी नहीं होती तो बुरा लगता है। मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया ताकि जो गलतियां हैं सीरीज़ की वो सबके सामने आ जाएं। एंड रियली आपको अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों तक ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे वीडियोस के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।